Sura mere majjapamma datthana vermani sikkhapadam samadiyami. Buddham saranam gacchami.
आजकल आरक्षण और आरक्षण के वर्गीकरण पर नेताओं ने लंबी लंबी उम्मीदें पालनी है, नेता बनने की, एमपी एमएलए बनने की। आरक्षण के वर्गीकरण के भाषण दे दे कर <clears throat> या उस पर बात कर करें। आरक्षण है क्या दरअसल? आरक्षण भारत में एक ऐसी संवैधानिक व्यवस्था है जिसके तहत में उन लोगों को जिनको भारत देश के अंदर कुछ लोगों ने बहुत ज़्यादा प्रताड़ित किया, उनके होने का, उनके भारतीय होने का, उनके मनुष्य होने का अधिकार तक छीन लिया, ज़मीन, जायदाद, पैसा, इज्जत, एजुकेशन, सारे अधिकार जितने थे वो सारे छीन लिए जबरन या उनको भ्रम फैलाकर। तो बाबा साहब Ambedkar ने ऐसे लोगों के लिए अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी और गोलमेज सम्मेलन के तहत में आरक्षण नहीं मांगा। बाबा साहब आरक्षण का शब्द भी नहीं जानते थे। बाबा साहब ने सेपरेट इलेक्टोरेट मांगा, जो एक संवैधानिक स्वाभिमानी प्रक्रिया थी। क्या थी सेपरेट इलेक्टोरेट? यानी कि पृथक निर्वाचन। जो ये दबे कुचले लोग हैं भारत में, जिनकी एक सूची बाद में बनाई 1932 में, और उनको अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति या अन्य पिछड़ा जाति कहा गया, उन लोगों को एक अधिकार मांगा अंग्रेजों से कि आप जा रहे हो तो हमारे लोग हमारे प्रतिनिधियों को चुनकर अपनी बात कहने के लिए, अपने विकास के लिए, अपने फ़ायदे के लिए, अपने उत्थान के लिए, अपने डेवलपमेंट के लिए अपना प्रतिनिधि खुद चुनने की आज़ादी चाहिए। बस इतना मांगा था, अपने प्रतिनिधि को चुनने की अपनी आज़ादी, यानी कोई और व्यक्ति हमारे प्रतिनिधि को वोट नहीं डालेगा, हम अपने लोगों में से जिसको चाहेंगे उसको चुन सकते हैं। और इसके अलावा एक और भी मांगा था कि जहां हम अपने कैंडिडेट को खुद नहीं चुन सकते हैं वहां दूसरे कैंडिडेट को भी हम वोट डाल सकते हैं। यानी दो अधिकार, एक सेपरेट इलेक्टोरल का और एक जनरल इलेक्टोरल का, यानी कि वो आम मतदान भी करेंगे और जहां उनकी सीट है उन पे वो अपने लोगों को चुनेंगे, कोई और उनको नहीं चुनेगा।
तो इससे बड़े फ़ायदे होने वाले थे, पर बड़ा फ़ायदा दे कौन? कोई बड़ा फ़ायदा देने के मूड में नहीं। तो उस बड़े फ़ायदे को छीन कर गांधी ने और एक छोटे फ़ायदे का फार्मूला डॉक्टर Ambedkar को जबरन धमकाकर, भूख हड़ताल की धमकी देकर पकड़ा दिया। उस समय बाबा साहब के साथ में कोई संघ वंग नहीं था, कोई लोग नहीं थे इकट्ठे, अकेले थे वो, तो मजबूरी में करते क्या? वो जो सेपरेट इलेक्टोरल के बदले में जो झुंझुना पकड़ाया उसको बोलते आरक्षण। उस आरक्षण के तहत में जो ये दबे कुचले लोग हैं, जिनके पास ना एजुकेशन है, ना ज़मीन है, ना जायदाद है, ना व्यापार है, ना बिजनेस है, ना सेहत है और ना ही वो इकट्ठे हैं, वो लोग सरकारी कर्मचारी बनेंगे अगर पढ़े लिखे होंगे तो। उस सूची में से, यानी उस सूची में से कोई भी व्यक्ति आए उसको सरकारी नौकरी मिलेगी, पर पढ़ा हुआ होगा तो, या अगर अनपढ़ भी होगा तो MA, MLA, MP बन सकता है। या अगर वो अनपढ़ है और पढ़ने के लिए ऐसी सीट चाहे जिसमें प्रोफेशनल कोर्स होता है, जैसे MBA, जैसे MBBS, जैसे इंजीनियरिंग, ये ऐसी कोर्स हैं जिनके अंदर मारामारी रहती है, सीटें कम होती हैं, तो उसमें सीट रिजर्व है। अगर कोई पढ़ा लिखा आए तो, यानी पढ़ा लिखा वहाँ तक पहुँचे तो उसको सीट मिल सकती है। इसके अलावा छोटी मोटी कोई बात जैसे संविधान के अंदर सुरक्षा का अधिकार, जिसको SC/ST act बोलते हैं, या कहीं SC/ST का जो बजट में छोटा सा हिस्सा मिलता है, बहुत छोटा सा, अनुपात में नहीं मिलता, छोटा सा हिस्सा, वो SC/ST के लिए खर्च हो, जो आज तक हुआ नहीं। बस इसके अलावा कहीं SC/ST का कोई फ़ायदा कहीं दिखाई देता नहीं। तो इसको आरक्षण बोलते हैं। इस आरक्षण के तहत में जो लोग पढ़ गए, जिन लोगों ने बाबा साहब Ambedkar की बात मानी, पूरे देश के अंदर जहाँ जहाँ भी, उन लोगों ने अपने अपने नाम दर्ज किए और वो सरकारी नौकरी उनको मिल गई। तो सरकारी नौकरी उनको मिलने से उन लोगों में जागृति आई, कुछ पैसा उनके पास आया, कुछ दुनिया देखी, कुछ सरकार देखी, कुछ कैसे सरकारी दफ्तरों में काम होता है, क्या अधिकार होते हैं। बहुत थोड़े से लोग, अधिकतर लोग तो अपनी बीबी में, टीवी में मस्त हो गए। जो बड़े अधिकारी बने उनकी शादियां बमणों में हो गई, वो बमणों की शादियों के साथ चले गए, वो ख़त्म हो गए, यानी वो किसी भी हालत में समण समाज के रहे नहीं। कुछ जो अधिकारी हैं उन्होंने बिल्कुल नाता तोड़ दिया और अधिकतर लोगों ने अपने बच्चों को पढ़ाया लिखाया, पर किसी को ये नहीं बताया कि वो बाबा साहब के आरक्षण की वजह से आए या आरक्षण की वजह से आए या सेपरेट इलेक्टोरल मांगा या हम बड़े दबे कुचले थे तब यहाँ आए। उन्होंने अपने बच्चों को castsystem या रिजर्वेशन सिस्टम या सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम या डॉक्टर या डॉक्टर Ambedkar ने जो बताया बुद्ध वो, या हम क्या हैं क्या नहीं है, इसके बारे में कभी जिक्र भी नहीं किया। बहुत सारे बच्चों को तो ये पता ही नहीं कि उनके माँ बाप को जो नौकरी मिली है वो किस बेनिफिट से मिली है, किस व्यक्ति की वजह से मिली है और क्यों मिली है, या वो लोग कहाँ से आए हैं और कैसे आए हैं। बहुत सारे लोगों को नहीं पता। तो चंद कुछ लोग ऐसे हैं जिनका जमीर नहीं मरा, जो बाबा साहब के प्रति की कृतज्ञता से भरे हुए हैं, उन्होंने समाज को जन जागरण के रूप में काम किया और कुछ सामाजिक संगठन इस काम में लगे रहे जो करते हैं। <clears throat> एक यूनिटी बनी। बाबा साहब Ambedkar ने साफ कहा था कि ये जो शेड्यूल cast का वर्ग है या शेड्यूल ट्राइब्स का जो वर्ग है या जो अदर बैकवर्ड cast है, ये एक होमोजीनियस एक बॉडी है, यानी कि ये सारे लोग एक हैं। तो cast सर्टिफिकेट कैसा बनना चाहिए था? cast सर्टिफिकेट बनना चाहिए था शेड्यूल cast के नाम से या शेड्यूल ट्राइब के नाम से, या बनना चाहिए था ओबीसी के नाम से। तो cast सर्टिफिकेट बनने के लिए आपकी उस सूची में cast है उसको वेरीफाई करना चाहिए था, और वेरीफाई करने के बाद में एक सर्टिफिकेट इशू करना चाहिए था कि ये व्यक्ति शेड्यूल cast से बिलोंग करता है, बात खत्म हो गई। तो हम सारे के सारे होमोजीनियस रहते। पर castsystem खत्म कौन करना चाहता है? हमको छोड़ के और कोई नहीं करना चाहता। इसलिए cast सर्टिफिकेट में वो जो दादाओं का, परदादाओं का, परदादाओं के परदादाओं का कोई काम रहा होगा पुराना, उस काम का नाम जिसको जात बोलते हैं वो उसमें आज भी लिखी जाती है, जबकि उस काम से दूर दूर तक भी कहीं कोई किसी का लेना देना है नहीं। अब सारे काम वो ख़त्म हो चुके हैं, पर वो काम के नाम से प्रताड़ना मिलती है, इसलिए वो लिखवाना जरूरी है, वो लिखा जाता है। तो वो लिखा गया। तो हमको किसी भी हालत में कोई भी शेड्यूल cast या शेड्यूल ट्राइब या ओबीसी नहीं कहता, हमको cast के नाम से, क्योंकि cast को जिंदा रखना है। जबकि होना ये चाहिए था कि हमको जो बेनिफिट मिलते हैं वो शेड्यूल cast के नाम से मिलना चाहिए था, शेड्यूल ट्राइब के नाम से मिलना चाहिए था, या अदर बैकवर्ड cast के नाम से मिलना चाहिए था, या जो कोई और भी फैसिलिटी है तो उसके नाम से मिलना चाहिए था। ये सिस्टम खत्म होना चाहिए था, पर यह नहीं किया गया। 2018 2 अप्रैल को पूरे भारत ने यह प्रूव कर दिया कि हम एक होमोजीनियस स्ट्रक्चर हैं, यानी जितने भी भारत के अंदर शेड्यूल cast लोग हैं वो सारे के सारे जितने समण शेड्यूल cast हैं वो सब एक परिवार हैं। क्योंकि SC ST atrocity act को ख़त्म करने के लिए जब कानून लाया गया और इसकी कोर्ट के अंदर सुनवाई हुई और ये तय हुआ कि इसको ख़त्म करना चाहिए, तो सारे लोग बिना नेता के, बिना किसी संगठन के, बिना किसी पार्टी के, बिना किसी धर्म और मजहब के, बिना किसी सरकारी कर्मचारियों के संगठन के, बिना किसी ब्यूरोक्रेट की हेल्प के अपने आप सड़कों पे आए और सड़कों पे आके उन्होंने ये प्रूव कर दिया कि वो एक बॉडी हैं, एक होमोजेनियस स्ट्रक्चर हैं, शेड्यूल cast पूरे एक हैं। और ये पूरे दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी जो यूनिटी थी, पूरी दुनिया की सबसे बड़ी जो एकता थी, वो उस दिन शो हुई।
तो जाहिर सी बात है कि एकता कौन देखना चाहता है। तो उसी दिन से ये प्रोग्राम बनने लगा कि इस एकता को कैसे तोड़ा जाए। बहुत सारी इसकी कोशिशें हुई, पर 2024 के चुनाव के अंदर ये एकता एक बार फिर प्रूव हो गई कि लोगों ने संविधान बचाने के लिए संविधान बचाने का नारा जिसने भी लगाया उसको वोट दे दिया। यानी उनको संविधान से इतना ज़्यादा प्यार था कि उन्होंने ना पार्टी देखी ना कोई व्यक्ति देखा, जिसने भी ये कह दिया कि संविधान बचाना है और हम संविधान बचाएंगे, उसको वोट दे दिया। तो एक बार फिर यह सिद्ध हुआ कि बाबा साहब के प्रति, उनके संविधान के प्रति जो होमोजीनियस स्ट्रक्चर है वो एक है, पूरी बॉडी एक है। तो इसको तोड़ा कैसे जाए? <clears throat> इसको तोड़ने के लिए जो गैर संवैधानिक, क्योंकि संविधान तो किसी भी हालत में बदलने को तैयार है नहीं, तो गैर संवैधानिक रूप से एक एडवाइज आई जो सुप्रीम कोर्ट की आई कि स्टेट इसको वर्गीकृत कर सकते हैं, एडवाइस आई है। उस एडवाइस को चारों तरफ फैलाया गया और कुछ ऐसे लोग जिनको एमएलए बनना है, जिनको एमपी बनना है, जिनको किसी पार्टी का टिकट चाहिए, उनके मजे आ गए। वो सारे के सारे पूरी ताकत से वर्गीकरण के खिलाफ लोगों को बांटने में लग गए। अच्छे अच्छे नेता जो bamcef से आए वो भी, जो राजनीतिक पार्टियों से आए वो भी, राजनीतिक पार्टियां खुद भी लोगों को भड़काने में, लोगों को तोड़ने में, इस होमोजीनियस स्ट्रक्चर, इस एक ऐसी जो यूनिटी है उसको तोड़ने में पूरी ताकत से लग गए। और ताकत के लिए उन्होंने क्या इस्तेमाल किया कि वर्गीकरण होना चाहिए, जो वंचित लोग हैं उनको मिलना चाहिए, जिनको अब तक कुछ नहीं मिला है उनको मिलना चाहिए, जिनको मिला है उनको नहीं मिलना चाहिए, और इसमें किसी का क्या जाता है, ये बातें होने लगी। इन बातों के लिए बहुत सारी बातें आर्गुमेंट में आती हैं, पर उनको कोई नहीं करता। पहली बात, क्या जब एससी का जो आरक्षण बिना वर्गीकृत के अब तक चल रहा था, जो 1 अगस्त से पहले तक चल रहा था, तो क्या आप सब लोग मिलके पूरा आरक्षण ले पाए? क्या आप सब लोग प्रमोशन में आरक्षण अपना सुरक्षित करा पाए? क्या आप सब लोग जो आपको रोस्टर के अंदर सबसे लास्ट में रखा जाता है, क्या आप उसको उल्टा कर पाए? क्या आप रोस्टर में ऐसा कर पाए कि पहली अगर नौकरी हो तो वो किसी भी शेड्यूल cast को या किसी शेड्यूल ट्राइब को या किसी ओबीसी को मिले? क्या आप ये कर पाए? क्या आप ये कर पाए कि जो इकोनॉमिक आधार पे जो 10% रिजर्वेशन हुआ है उसमें जो गरीब लोग हैं SC ST OBC, उनका भी हिस्सा उतना ही होना चाहिए परसेंटेज के हिसाब से, क्या ये बात कर पाए? क्या economic weak section SC ST OBC में नहीं है? क्या ये बात सुनिश्चित कर पाए? क्या आप अपने आरक्षण के जो डिपार्टमेंट थे उनको बचा पाए? क्या उनको बेचने से जो वैकेंसी घट गई है उनको बचा पाए? क्या आप अपना जो डिपार्टमेंट के अंदर आपकी ट्रांसफ़र कहीं बेकार जगह होती है वो सारे मिलके बचा पाए? क्या जितने भी लोग जो नौकरी करते हैं और जिनकी गलत तरीके से जिनकी चार्जशीटें बनती हैं, जिनको परेशान किया जाता है, क्या वो बचा पाए?
क्या जितने भी लोग जो पार्लियामेंट के अंदर रिजर्वेशन से गए थे, क्या वो सारे इकट्ठे रह पाए? क्या आज तक किसी लोकसभा में या किसी विधानसभा में रिजर्व लोगों ने कभी अपना कोई एक पार्टी, कभी कोई एक संगठन एक साथ बनाया? क्या वहाँ वो अपना रिजर्वेशन सुरक्षित रख पाए? क्या जो बजट के अंदर आता है और बजट के अंदर जो SC ST component का जो पैसा आता है, क्या उसे कभी वो खर्च कर पाए? क्या कभी मिलकर आवाज़ उठाई इसके लिए? ये बहुत सारी चीज़ें हैं कि जब आप मिल के ही अपनी पोस्ट नहीं बचा पाए, अपना पूरा रिजर्वेशन नहीं ले पाए, अपनी नौकरी नहीं बचा पाए, अपने MLA MP से जवाब नहीं ले पाए, आपके MP MLA कुछ नहीं कर पाए, तो आप वर्गीकृत होके कैसे कुछ ले लोगे? ये सोच से परे है। जब इकट्ठे होके आप अपने अधिकार पूरे नहीं ले पाए तो आप अलग अलग होके कैसे लोगे? इसको सोचना चाहिए, इसको समझना चाहिए। वर्गीकरण होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, ये प्रश्न मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं। पर वर्गीकरण होने से पहले या नहीं होने से पहले आप सबसे पहले ये सोचिए, क्या आप बाबा साहब के उस अधिकार के लिए कभी फाइट करके आए जो अधिकार बाबा साहब ने कहा था कि सेपरेट इलेक्टोरल चाहिए? आप इतनी बड़ी तादाद में, इतनी बड़ी संख्या में हुए, क्या आपने कभी सोचा? और जितने भी लोग लड़ रहे हैं वर्गीकरण के लिए या अलग अलग सेपरेशन के लिए या आरक्षण के लिए, वो लोग कौन हैं और कितने हैं? वो लोग हैं चंद जो नेता हैं, जो MLA हैं, जो MP हैं, या जिनको टिकट लेना है या पार्टी में है, या जो नए नए नेता बनने जा रहे हैं। क्योंकि आज तक भी आप लोगों ने प्राइवेट सेक्टर में आरक्षण नहीं मांगा और ना आपको मिला। आज तक भी आप लोग जो आरक्षण होता है उसका कानून नहीं बनवा पाए। कोई कानून नहीं है, ना ही वो 9वीं सूची में है, ना ही उसका कानून बना है। कोई दे तो ठीक, कोई ना दे तो ठीक। आज तक भी जो आरक्षण के 5 OM आए थे वो वापस नहीं हुए, जो आरक्षण को नुकसान पहुंचा के चले गए और जिनसे आरक्षण कमजोर हुआ वो आज तक भी वापस नहीं हुए। तो आप आरक्षण को जब मिलके नहीं बचा सकते, मिलके पूरा नहीं कर सकते, मिलके ले नहीं सकते, मिलके उसका फ़ायदा नहीं उठा सकते, आपके MP MLA कल को वर्गीकरण के हिसाब से लोकसभा में और विधानसभा में टूट जाएंगे, वहाँ पर उनकी अलग संख्या हो जाएगी। जब मिलके नहीं इकट्ठे हो पाए तो टूट के भी क्या कर लेंगे? ये सोचने वाले सवाल हैं। तो आरक्षण मिल कितने लोगों को रहा है इसे देख लें। आज तक भी आप अपना आरक्षण पूरा नहीं कर पाए, आपका बैकलॉग क्यों रहता है? क्यों आप आवाज़ नहीं उठा पाए मिल के कि आपका आरक्षण पूरा होना चाहिए? उस तरफ कोई आंदोलन नहीं, कुछ नहीं हुआ। और जरा सा वर्गीकरण आया तो आंदोलन होने शुरू हो गए। क्यों हो गए? क्योंकि कोई और करा रहा है। आंदोलन करने वालों को तो ये पता ही नहीं कि उनके साथ हो क्या रहा है और वर्गीकरण होता क्या है और आरक्षण होता क्या है। पूरे भारत के अंदर लगभग 2.25 करोड़ नौकरियां हैं सरकारी, स्टेट की और सेंटर की और PSU की सारी यूनिट मिला के 2.25 करोड़ हैं। 2.25 करोड़ यूनिट नौकरियों में लगभग 35 से लेके और 40 लाख नौकरियां हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट की हैं। तो 2 करोड़ नौकरियों में से 2.25 करोड़ नौकरियों में से कितने परसेंटेज आपको मिलने वाली हैं और कितनी आपको मिलेंगी? बाकी लगभग 50 करोड़ लोग ऐसे हैं जो प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं और वर्किंग फोर्स हैं या खेतों में काम करते हैं, पर उनके वेलफेयर के लिए क्या, उनके वेलफेयर के लिए कौन आवाज़ उठाए, कौन सी राजनीतिक पार्टी आई ये कहने के लिए कि इनका वर्गीकरण करो, इनका वर्गीकरण करके इनमें से कुछ को लाला बनाओ, इनका वर्गीकरण करके कुछ में से इनको ये जो 6.5 लाख मंदिर हैं उनमें पुजारी बनाओ, इनका वर्गीकरण करके इनको ज़मीनें दो, इनका वर्गीकरण करके इनको इंडस्ट्री दो, इनका वर्गीकरण करके इनको विदेशों में भेजो, इनका वर्गीकरण करके इनको लेटरल एंट्री में नौकरी दो। कभी कोई आवाज़ किसी राजनीतिक पार्टी ने उठाई? कभी कोई आया ये कहने के लिए कि ये जो 50 करोड़ वर्किंग फोर्सेस का कुछ फ़ायदा होना चाहिए? पूरे भारत के अंदर SC, ST, OBC की संख्या 143 करोड़ के हिसाब से बहुत ज़्यादा है, लगभग 120 करोड़ के आसपास है, और उसमें से 50 करोड़ लोग ऐसे हैं जो वर्किंग फोर्स प्राइवेट में काम करते हैं। तो मात्र 2 करोड़ लोग सारे के सारे काम करते हैं, और 2 करोड़ लोगों में से भी खाली अगर शेड्यूल cast को निकाल दिया जाए तो अधिकतर डी कैटेगरी के अंदर हैं, और कितने होंगे? बहुत ज़्यादा। अगर सारे मिला के 2 करोड़ में अगर हिसाब भी लगा लेंगे तो शेड्यूल कास्टों के नाम से मुश्किल से 20 से 25 लाख लोग काम करते होंगे सारे मिला के, जिसमें डी क्लास के सबसे अधिक हैं, थोड़े बहुत बी के हैं और थोड़े बहुत ए के हैं, बाकी सुपर ए के जो भी होते हैं। तो सब लोगों को नौकरी नहीं मिलने वाली है, सबको फ़ायदा नहीं होने वाला है, सबकी ज़िंदगी नहीं बदलने वाली है। इसलिए वर्गीकरण पे लड़ना या नहीं लड़ना टाइम खराब करना है, लोगों के हाथ का टूल बनना है। क्योंकि नौकरियां इतनी हैं, बैकलॉग इतने हैं कि सारे पढ़े लिखे भी एडजस्ट हो सकते हैं, पर बैकलॉग मांगने के लिए कोई सड़क पर आए तब ना, कोई अपनी वैकेंसी पूरी कराने के लिए सड़क पर आए तब ना, कोई अपना इकोनॉमिक जितने राइट हैं, बजट के अंदर जितना पैसा मिलता है उसके आधार पर लोन लेने के लिए कोई आए ना, कोई SMS के अंदर जितने छोटे छोटे स्केल की इंडस्ट्री खुलते हैं उसके लिए लोन, उसके लिए दुकान, उसके लिए घर लेने के लिए कोई आए तब ना, कोई इसकी बात करे तब ना। एक नौकरी का छोटा सा टुकड़ा डाल दिया और वो भी मिलेगी नहीं मिलेगी किसी को नहीं पता। और 2 अप्रैल 2018 की जो यूनिटी है उसके अंदर मट्ठा डाल दिया कि ताकि ये लोग अलग हो जाएं और अलग हो जाएं और टूट जाएं और सदा के लिए इनमें लड़ाई हो जाए। मिलनी मिलानी किसी को है नहीं। नौकरी डे बाय डे कम हो रही है, जनसंख्या बढ़ रही है, जनसंख्या बढ़ रही है, नौकरी बढ़नी चाहिए, पर नौकरी बढ़ाने वाले नौकरी बढ़ाते नहीं। तो किससे कह रहे हैं? जिसने वर्गीकरण किया, जो वर्गीकरण लागू करेगा, वो दोनों पार्टियों में से कोई नहीं है जो आपस में लड़ने वाले हैं। ना तो उन्होंने वर्गीकरण किया है और ना ही वो वर्गीकरण को लागू कर सकते हैं और ना ही वो वर्गीकरण को लागू करने से रोक सकते हैं। यानी बेकार में सूतना कपास और दोनों भाइयों में लट्ठम लट्ठा। आप देने वाले नहीं, आप वर्गीकरण करने वाले नहीं, आप लागू कराने वाले नहीं, आप लागू करने वाले नहीं। भाई जिसने दिया है वो लागू भी कर सकता है, उसे कर देना चाहिए, या लागू करने की मंशा नहीं है तो ना करे। पर यहाँ एक सवाल और आ गया क्रीमी लेयर का, कि क्रीमी लेयर होनी चाहिए, क्रीमी लेयर होनी चाहिए, क्रीमी लेयर पूरे देश में होनी चाहिए।
पूरे देश में जो लोग सबसे ज़्यादा नौकरी ले चुके हैं, पूरे देश में जिनके पास इंडस्ट्री है, पूरे देश में जो लोग व्यापार करते हैं, पूरे देश में जिन लोगों की इनकम टैक्स 8 लाख सालाना से ऊपर इनकम बनती है, पूरे देश के अंदर जो दुकान पे व्यापार करते हैं, पूरे देश के अंदर जो एमएलए हैं, एमपी हैं, मिनिस्टर हैं, पूरे देश के अंदर जो लोग खेतों के मालिक हैं, जिनके पास में एक पूंजी है, खेतों की पूंजी है या पैसा है, वो सारे क्रीमी लेयर में आने चाहिए। और बाकी नौकरियां जो नॉन क्रीमी लेयर में है पूरे देश के अंदर, क्योंकि पूरे देश के अंदर यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए, सभी लोगों को एक समान आचार संहिता में लेके आना चाहिए आर्थिक मामले में। सामाजिक मामले में तो अभी नहीं हो सकता, क्योंकि सामाजिक मामले में जब तक जात रहेगी और वर्ग रहेंगे, वर्ण रहेंगे, तब तक एक समान नहीं हो सकता, क्योंकि कोई भी नीचे की जात वाला ऊपर की जात वाले से शादी करने को तैयार नहीं होता। जब तक शादी नहीं करेगा तब तक जात खत्म नहीं होती है, जात का सिस्टम रहेगा। इसलिए यूनिफॉर्म सिविल कोड सामाजिक बातों में लागू होने में टाइम लगेगा, पर आर्थिक आधार पर तुरंत लागू हो सकता है। आर्थिक आधार पर सबको समानता मिल सकती है, इसलिए क्रीमी लेयर तुरंत लागू होनी चाहिए और आरक्षण भी खत्म होना चाहिए, क्योंकि आरक्षण की बजाय जिसकी जितनी संख्या है उसको उतना दे देना चाहिए। आरक्षण बहुत है। आरक्षण बहुत कैसे है? जैसे 52% ओबीसी है, उनको सिर्फ 27 मिला हुआ है। जैसे करीब 25-26% एससी हैं, उनको 22.5 मिला हुआ है। जैसे बाकी जो बचा हुआ आरक्षण है उसको वो लोग ले जाते हैं जो ना एससी हैं, ना एसटी हैं, ना ओबीसी हैं, यानी कि जो अनरिजर्व लोग हैं, जिनको हम बाहर के लोग बोलते हैं, जिनको ये कहते हैं कि ये ब्राह्मण लोग हैं, ब्राह्मण लोग हैं, सारे आरक्षण को वो लेके जाते हैं। तो सारा आरक्षण वो क्यों लेके जाते हैं? उसका वर्गीकरण होना चाहिए, जितना उनका परसेंटेज है उनको देना चाहिए और बाकी का जिनको नहीं मिला है उनको देना चाहिए। इससे आरक्षण की समस्या हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। और सभी को इकोनॉमिक आधार पे अलॉटमेंट होनी चाहिए, इंडस्ट्री का, पैसे का, और उन पर सब पे क्रीमी लेयर लगाना चाहिए। क्रीमी लेयर लगेगा तो वो नौकरी नहीं मांगेंगे, वो अपना काम करेंगे और फिर नौकरियां की इतनी नौकरी हो जाएंगी कि आदमी को हर समय जब चाहेगा जब नौकरी से मिल जाएगी और कोई झगड़ा देश में रहेगा नहीं और देश पूरा तरक्की करेगा, क्योंकि हर हाथ के पास काम होगा, हर हाथ के पास में वैल्यू होगी, हर हाथ के पास में ज़मीन होगी और हर हाथ के पास में संसाधन होंगे। फिर सारा देश सुखी हो जाएगा और ये झगड़े जो देश में होते हैं इससे देश पीछे चलता है, वो हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। मेरी अगर किसी बात से किसी को परेशानी हुई हो तो मैं संघ से माफ़ी चाहता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।
Buddham saranam gacchami.
Buddham saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammam saranam.